हाय एवरीवन, बहुत सारे नए राइटर्स के मन में ये डाउट अभी तक है कि SWA script lab 2022 जो competition हुआ था, तो उस competition में जो स्क्रिप्ट्स को submit की गई थी, यानी जो राइटर्स थे उन्होंने अपने स्क्रिप्ट्स को submit किए थे, तो क्या उन स्क्रिप्ट्स को वो किसी producers को send कर सकते हैं? अगर उस पर कोई मूवी बनती है तो क्या वो उस मूवी को बनने देंगे? यानी अगर स्क्रिप्ट लैब में वो सेलेक्ट हो गई है तो क्या अलग से उस पर मूवी बन सकती है? तो इन सभी क्वेश्चंस का मैं आप लोगों को आंसर देने वाला हूं, तो देखते रहिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि कुछ दिनों पहले SWA ने एक competition ऑर्गेनाइज की थी जिसमें स्क्रिप्ट्स को submit करना था। लोग अपने जो राइटर्स हैं वो अपने स्क्रिप्ट्स को submit कर रहे थे और उसमें जीतने पर आपको फाइनल ड्राफ्ट सॉफ्टवेयर का जो वर्जन है वो मिल रहा था, जो लेटेस्ट वर्जन है वो मिल रहा था, उसका की वगैरह जो है वो सभी वो आपको मिल रहे थे और साथ ही प्रोफेशनल्स द्वारा आपके स्क्रिप्ट को गाइडेंस भी मिल रही थी। तो उसमें बहुत सारे राइटर्स ने पार्टिसिपेट किया। मैंने भी अपने channel पर इसकी डिटेल वीडियो लाई थी, मेरे चैनल्स के थ्रू भी बहुत लोग वहाँ पर पार्टिसिपेट किए। और फिर क्या हुआ कि उनमें से बहुत सारे राइटर्स के मन में ये डाउट आया कि क्या SWA में जो script submit हुई है उन स्क्रिप्ट्स को वो कहीं और send कर सकते हैं या उस पर मूवी बन सकती है। तो डेफिनेटली वो कर सकते हैं। इसका सीधा साधा आंसर है कि डेफिनेटली वो कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपने उस script को SWA script lab competition में submit किया है लेकिन आप चाहते हैं कि उसे आप किसी प्रोड्यूसर को send करें तो बिल्कुल आप कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं उसमें। हाँ, बस मैं एक बात हमेशा करता हूँ कि जब भी आप किसी को भी script को send करें तो उसे रजिस्टर ज़रूर करवा लीजिए। और ऐसे भी अगर आपने SWA में जो script lab competition हुई थी तो उसमें जब आपने submit किया है तो वो रजिस्टर्ड ही होगी, क्योंकि वहाँ पर रजिस्टर्ड कॉपी ही चल रही थी, उन्होंने रजिस्टर्ड कॉपी की डिमांड की थी, तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। अब देखिए, मूवी उस पर बन सकती है कि नहीं, इसका भी मैं आपको आंसर दे देता हूँ। देखिए, बिल्कुल उस पर मूवी बन सकती है, लेकिन यहाँ पर शर्त बस एक है कि जब भी मूवी बनेगी तो राइटर्स एसोसिएशन यानी SWA को क्रेडिट मिलना चाहिए उस मूवी में, बस इतनी सी बात है। तो अगर जो script है जिसे आपने SWA में भेजा है और वो जीत जाती है, वो competition को जीत जाती है, वो विनर घोषित कर दी जाती है, तो उस पर जब भी मूवी बनेगी, उस script पर जब भी मूवी बनेगी तो उसमें SWA का नाम होना चाहिए, SWA को क्रेडिट के तौर पर वहाँ पर मिलना चाहिए। लिखा हुआ आपने ही होगा, writer में आपका ही नाम आएगा, लेकिन वहाँ पर एक क्रेडिट जो है वो SWA का भी होगा कि ये script जो है वो SWA script lab competition में सेलेक्ट हुई थी, तो इस तरह से वहाँ पर क्रेडिट आएगा। तो इतनी सी बात है, उम्मीद करता हूँ कि सभी राइटर्स को ये बातें समझ में आ गई होंगी। तो जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक और शेयर, और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए हमारे channel को। तो फिर मिलते हैं हम लोग एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।